Hello everyone and welcome to OnlyIAS. Current affairs revision series में Environment and ecology का ये तीसरा लेक्चर है। इस लेक्चर में हम जुलाई मंथ के सभी रिलेटेड Current Affairs को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप UPSC या किसी भी State PCS exam के लिए थोड़ा भी सीरियस हैं तो आप हमारे Telegram channel Only IAS Nothing Else को ज़रूर से ज्वाइन करें। तो बिना देरी किए हुए चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं।
इस सेशन का first important article Singalila national park के बारे में है। अभी इस एरिया में रेड पांडा को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, इसी रेफरेंस में ये न्यूज़ है। प्लान ये है कि आने वाले पाँच सालों में हम यहाँ पे लगभग बीस रेड पांडा इंट्रोड्यूस कर देंगे। सिंगालीला नेशनल पार्क एक नेशनल पार्क है जो कि सिंगालीला रिज के आसपास लोकेटेड है, सात हज़ार फीट की ऊंचाई पर। दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट जो वेस्ट बंगाल का है वहाँ पे लोकेशन देखिए, यहाँ पर आपको सिंगालीला रिज मिलेगी और ये जो एरिया है ये सिंगालीला नेशनल पार्क का है। स्पॉट करके देखिए, ये दार्जिलिंग वाले एरिया में है, ठीक है। तो मैप में लोकेशन आपने देख ली, फंडामेंटल्स आपने समझे। अब देखिए जो पार्क है उसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था नाइनटीन एटी सिक्स में और नेशनल पार्क नाइनटीन नाइंटी टू में। ईस्टर्न हिमालय का पार्ट है। यहाँ पे जो रिज है वो नॉर्थ साउथ उसका डायरेक्शन है, जो कि हिमालयन वेस्ट बंगाल को ईस्टर्न हिमालयन रेंज से अलग कर देता है। दो हाईएस्ट पीक है वेस्ट बंगाल में, पहला है संदाकफू, ये थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड थर्टी मीटर की है, और दूसरा है फालुत, ये थर्टी सिक्स हंड्रेड मीटर का है। ये इसी रिज में लोकेटेड है पार्क के भीतर। रम्मम रिवर और श्रीखोला रिवर इसी पार्क से होकर गुजरती है। रेड पांडा की बात करते हैं तो एलुरस फुलजेंस, ये इसका साइंटिफिक नाम है, याद ना रहे समस्या की बात नहीं है। सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भारत में आपको ये रेड पांडा मिल जाएंगे। आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड होता है। पेड़ों पे लार्जली रहने वाला ये एक मैमल है, बहुत ही क्यूट सा होता है। आप इमेज में भी देख सकते हैं, आपने मे बी, अ, कुंग फू पांडा जैसी मूवीज भी देखी हूँ। इंडिया, नेपाल, भूटान और नदन माउंटेन जो म्यांमार का है, सदर्न चाइना है, वहाँ पे ये पांडा आपको मिलता है। सिक्किम का स्टेट एनिमल भी है। शाई होता है, शर्मीला होता है, अकेले रहना पसंद करता है और इकोलॉजिकल चेंज का इंडिकेटर स्पीसीज भी है। अगर इकोलॉजी में बदलाव होगा तो इसे नुकसान होगा। ये बाईस सौ से अड़तालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर रहना पसंद करता है और बम्बू के फॉरेस्ट इसके बहुत ही फेवरेट होते हैं, वहाँ पे ये मजे से रहता है। देखिए पांडा पे नहीं लेकिन हाथी पे प्रश्न पूछा गया है, मतलब जीवों पे प्रश्न पूछे जाते हैं। चार स्टेटमेंट थे, दो हज़ार बीस में प्रश्न पूछा गया था कि फीमेल जो होती हैं एलिफेंट ग्रुप को वो लीड करती हैं। दूसरा था कि बाईस मंथ इनका मैक्सिमम जेस्टेशन पीरियड होता है जब ये बच्चे को गर्भ में रखती हैं। और तीसरा ये है कि ये नॉर्मली केवल चालीस वर्ष की आयु तक ही जो, अ, काव है उसको रख सकती हैं, ठीक है, काविंग कर सकती हैं, मतलब बच्चे को अपने गर्भ में रख सकती हैं। स्टेट्स में केरला में सबसे हाईएस्ट एलिफेंट पॉपुलेशन मिलती है। तो पहले दोनों स्टेटमेंट तो करेक्ट हैं, तीसरा इनकरेक्ट है because ये छप्पन वर्ष की आयु तक काविंग कर सकती हैं, और ये गलत है because सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स आपको कर्नाटका में मिलते हैं, केरला में नहीं। तो वन एंड टू आंसर हो जाएगा इसका।
एक और चीज़ जो न्यूज़ में रह रही है वो है प्लांट्स के अंदर जो नाइट्रेट का ऑब्जॉर्प्शन होता है उसको रेगुलेट करने की बात चल रही है। क्या होता है कि प्लांट में जितना ज़्यादा नाइट्रोजन का अब्जॉर्प्शन होगा उससे उनकी ग्रोथ डिसाइड होती है, क्योंकि वही चीज़ जाके क्लोरोफिल, वही चीज़ जाके आपकी फिर फोटोसिंथेसिस का काम करेगी, उनकी ग्रोथ में काम करेगी। तो रिसेंटली जो national centre for biological sciences हैं, टी आई एफ आर, जो Tata institute of fundamental research है, उन्होंने एक तरीका ढूंढा है जिसके थ्रू नाइट्रेट एब्जॉर्प्शन किस गति से हो रहा है, किस तरह से हो रहा है प्लांट के अंदर, उसको रेगुलेट किया जा सकता है। इसको रेगुलेशन करने के लिए जिसका इस्तेमाल करेंगे वो उनका जीन होगा M A D S twenty seven. इसका जो जीन का ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है इसमें बदलाव किया जाएगा, और ये बदलाव किया जाएगा एक जो M I R N A, micro R N A है, M I four triple four के द्वारा, M I four triple four के द्वारा, जिसके थ्रू किस तरह उनको कंट्रोल किया जाए वो हम डिसाइड कर पाएंगे, वो हम रेगुलेट कर पाएंगे कितना भाई नाइट्रोजन लेगा ये। तो हमारे काम की चीज़ ये है, किसने बनाया है, टी एफ I R ने, क्या काम करेगा, नाइट्रेट अब्जॉर्प्शन को रेगुलेट करेगा प्लांट में। नाइट्रेट अब्जॉर्प्शन से होता क्या है, तो क्योंकि रिलेटेड है ये कि प्लांट कितना स्ट्रेस झेल सकता है, उसकी ग्रोथ कैसी होगी, कितना फोटोसिंथेसिस कर पाएगा, उसका जो रूट सिस्टम है वो कितना ग्रो करेगा, ये सब डिसाइड होता है किस तरह से वो नाइट्रेट एब्जॉर्ब करता है उसके ऊपर। तो अब जो ये कैपेसिटी ग्रो होगी इससे हम इसको रेगुलेट कर पाएंगे, हम चाहें तो इंक्रीज कर पाएंगे नाइट्रेट एब्जॉर्प्शन ताकि रूट और ज़्यादा बढ़ पाए और ज़्यादा स्ट्रेस को झेल पाए। इसके अलावा हम ये भी कर पाएंगे कि अगर एक पॉइंट पे हमें जाकर उसे कंटेन करना है या कहीं पर किसी प्लांट्स में कंटेन करना है तो वो भी हम ऐसा कर पाएंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है नाइट्रोजन, सबसे ज़रूरी होता है प्लांट्स के लिए, ठीक है। अब इससे होगा ये कि हम और जो स्ट्रेस है प्लांट्स में वो भी कम कर पाएंगे, और इसके लिए रिसेंटली जिसको इस्तेमाल किया जाएगा वो है राइस एंड टोबैको। इस मैकेनिज्म को पढ़ने के लिए और कोशिश की जाएगी, अभी सीधा आप इसको अप्लाई नहीं कर देते हैं, पहले काफ़ी स्टडीज़ इसके ऊपर होती है, तो वहाँ भी काम चल रहा है to control the nitrate absorption in plant, ताकि हम और बेहतर तरीके से अपने जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसको पूरा कर पाएँ प्लांट की ग्रोथ को लेकर, उनकी स्ट्रेंथ को लेकर। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, agriculture soils release nitrogen oxides into environment, cattle release ammonia into environment and poultry industry releases reactive nitrogen compounds in the environment. इसका सही आंसर होगा क्या होगा, इनमें से ये ऑप्शन हमें बताना था। अब अगर आपने पढ़ा है Environment में इन टॉपिक्स को तो हमें पता है कि जो कैटल होते हैं, मवेशी, वो अमोनिया रिलीज करते हैं। जब हम एग्रीकल्चर सॉइल ज़्यादा करते हैं तो वहाँ से नाइट्रोजन ऑक्साइड Environment में रिलीज होते हैं, स्पेसिफिकली जो खड़ी फसलें हैं, अगर हम धान की बात करें तो वहाँ से, और जो पोल्ट्री इंडस्ट्रीज़ हैं उनसे भी बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन कंपाउंड Environment में निकलता है, जिससे पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है। तो इसके सही आंसर होंगे तीनों, वन टू एंड थ्री। तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ से हम डिराइव कर सकते हैं कि जब हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं तो अच्छा, नाइट्रोजन फिक्सेशन को कंट्रोल, जो नाइट्रोजन अब्सॉर्प्शन है उसको कंट्रोल करने की बात हो रही है, नाइट्रेट एब्जॉर्प्शन की बात हो रही है प्लांट में इस टॉपिक के अंदर। इसका मतलब हमें इतना तो पता लग गया कि प्लांट ये एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। और जब ये पेड़ जलाए जाएंगे या पेड़ काटे जाएंगे तो शायद ये Environment का भी पार्ट बने, वहाँ पोल्यूशन और ज़्यादा फैले। एक्जैक्टली वही हमें यहाँ से पता लगता है कि प्लांट करते हैं। एनिमल आपने कहीं पढ़ा, आप उसको याद रखिए ताकि अपने आप ऑप्शन से उसको जोड़कर आंसर कर पाएँ।
हमारा next article commission for air quality management CAQM के बारे में है। इन्होंने अभी हाल ही में एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन को डिक्टेट किया है, डायरेक्ट किया है कि आप स्टैंडर्ड लिस्ट तैयार करिए उन फ्यूल्स की जो एयर पोल्यूशन को रिड्यूस करते हैं। बात करते हैं CAQM क्या है। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, मतलब इसके लिए कोई एक्ट आया था? बिल्कुल। National capital region and adjoining areas, यहाँ पे देखिए ये फॉर्म किया गया commission for air quality management in national capital region and adjoining areas act 2021 के तहत। काम वही है, कोऑर्डिनेट करें, रिसर्च करें, आइडेंटिफाई करें प्रॉब्लम्स को, उन्हें रिजॉल्व करें ताकि जो भी पोल्यूशन है उसे कम किया जा सके दिल्ली एनसीआर रीजन में। आसपास के एरियाज भी इसमें कवर होते हैं, जैसे कि पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, जो एनसीआर का रीजन है उससे जुड़े हुए जो भी एरियाज हैं, क्योंकि वहां पर अगर आप पोल्यूशन फैलाएंगे तो दिल्ली एनसीआर में पोल्यूशन आ जाएगा, तो उसे भी रेगुलेट किया जाता है। कमीशन में एक फुल टाइम चेयरपर्सन होते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी हो सकते हैं या फिर स्टेट गवर्नमेंट में चीफ सेक्रेटरी। उनका टर्म या तो तीन साल तक होगा या सत्तर साल की उम्र तक, जो भी पहले हो जाए। कई सारी मिनिस्ट्रीज के भी मेंबर्स इसका हिस्सा होते हैं। एक्सपर्ट्स होते हैं सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से, इसरो से और सिविल सोसाइटी के मेंबर्स को भी इसका हिस्सा बनाया जाता है। काम बिल्कुल साफ है, आप कोऑर्डिनेट करिए दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के साथ कि पोल्यूशन कम हो। फर्दर प्लान बनाइए, उसे एग्जीक्यूट करिए। इसके अलावा फ्रेमवर्क तैयार करिए कि हम एयर पोल्यूटेंट्स को आइडेंटिफाई कर सकें। रिसर्च कंडक्ट करिए, कोशिश करिए कि टेक्निकल इंस्टीट्यूशन शामिल हों, पोल्यूशन कम हो। ट्रेनिंग दीजिए, स्पेशल वर्कफोर्स तैयार करिए जो पोल्यूशन को काउंटर कर सके। कई सारे एक्शन प्लान तैयार करिए, प्लांटेशन बढ़वाइए और जो स्टबल बर्निंग है उसे कंट्रोल करिए ताकि पोल्यूशन रोक सके। Next article great Indian bustard के बारे में है। 2018 की काउंटिंग के हिसाब से गुजरात में अब महज चार फीमेल ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स बची हैं। कंसर्निंग है। भारत में मुश्किल से 150 ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स होंगे। इनमें से 122 तो राजस्थान में ही हैं। इनकी कुछ पॉपुलेशन गुजरात में और छिटपुट कुछ अन्य राज्यों में मिलती है। ये राजस्थान का स्टेट बर्ड है और मोस्ट क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। इनकी संख्या बहुत कम बची है। अगर हम इन्हें अभी बचा नहीं पाए तो हो सकता है आने वाली पीढ़ी इन्हें देख भी ना पाए। फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीसीज है। ग्रासलैंड की जो इकोलॉजी है उसके हेल्थ को भी इंडिकेट करता है, मतलब अगर ये हैं तो ग्रासलैंड की इकोलॉजी अच्छी है, नहीं तो नहीं है। इनकी पॉपुलेशन मेजरली आपको राजस्थान, गुजरात में मिलती है। कुछ छिटपुट आपको महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में भी दिखेंगे। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, साइट्स के अपेंडिक्स वन में और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में। इनको खतरा है कोलिजन, जो इलेक्ट्रोकॉशन होता है उससे, जो लाइंस होती हैं, इलेक्ट्रिक लाइंस होती हैं, उससे टकरा जाते हैं। बहुत ऊंचा उड़ नहीं पाते, भारी होते हैं, बहुत हाइट पे उड़ नहीं पाते, अक्सर बिजली के तारों से टकराने से इनकी मौत हो जाती है, ट्रांसमिशन लाइन से इनका शिकार होता है। मतलब इट्स रियली थ्रेटनिंग कि इतनी कम संख्या के बावजूद पाकिस्तान में तो यूएई के जो रजवाड़े होते हैं वो आते हैं, उनको पाकिस्तान की सरकार अलाउ कर देती है कि जाइए बस्टर्ड को मारिए। निश्चित तौर पे ये दुखद है, लेकिन कई जगहों पे इनकी हंटिंग हो रही है, इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, एग्रीकल्चर एक्सपेंशन से इनके पास जगह नहीं बच रही है, इसीलिए इनकी संख्या कमी में कमी आ रही है। प्रयास किए गए हैं इनकी रिकवरी के। स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम में हमने ऐड किया ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को भी।
Integrated development of wild life habitats के तहत, ताकि इन्हें बचा सकें। Ministry of environment forest and climate change ने, राजस्थान की सरकार ने और wild life institute of India ने मिलकर इनकी कंजर्वेशनल ब्रीडिंग फैसिलिटी को डेवलप किया डेजर्ट नेशनल पार्क में 2019 के जून में जैसलमेर में, जहां पे उनकी कैप्टिव, उनकी पॉपुलेशन को कैप्टिव रख लिया जाता है, मतलब एक लोकेशन पे सुरक्षित कर लिया जाता है। वहां पे उनकी ब्रीडिंग करवा के जो उनके छोटे बच्चे होते हैं, चिक्स होते हैं, उन्हें वापस से जंगलों में छोड़ दिया जाता है। इसके अलावा एक इनिशिएटिव और रहा project great Indian bustard, Rajasthan की सरकार ने लॉन्च किया ताकि हम उनकी ब्रीडिंग को और बेटर कर सकें और जो उनके इंफ्रा का जो डेवलपमेंट हो रहा है, जिससे उनके हैबिटेट को नुकसान हो रहा है, हम उसे बचा पाएँ। हमारा next article tropical ozone hole के बारे में है। अभी एक नया ओजोन होल खोज लिया गया है जो कि 30 डिग्री साउथ से 30 डिग्री नॉर्थ के बीच में है। ऐसा एक रीसेंट यानी कि हाल ही की स्टडी ने क्लेम किया है। हालांकि एक्सपर्ट्स इस पर एक मत नहीं है और कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि ये होल नहीं है, लेकिन अगर ये होल 30 डिग्री साउथ और 30 डिग्री नॉर्थ के बीच में है तो हम इसे कहेंगे ट्रॉपिकल ओजोन होल। इसके पहले जो ओजोन होल काफ़ी ज़्यादा कॉज ऑफ कंसर्न बना रहा, that was ozone hole जो अंटार्कटिक, अंटार्कटिका के ऊपर बना था, जो काफ़ी हद तक रिकवर हो गया है। हालांकि स्प्रिंग सीजन में समस्या अभी भी रहती है। जो ओजोन के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें तीन ऑक्सीजन के कंपाउंड्स होते हैं, यानी कि O3। यहाँ पर देखिए इन जनरल जो ऑक्सीजन होता है जिससे हम सांस लेते हैं वो O2 होता है, जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में 21% है, लेकिन जो O3 है ये हमारे एटमॉस्फेयर में 0.001% से भी कम है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओजोन बनता कैसे है? देखिए, अगर आप एटमॉस्फेयर के लेयर्स में जाएंगे तो सबसे नीचे आपको मिलता है ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोपॉज के बाद आ जाता है स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर में जो एटमॉस्फेयर होता है वो काफ़ी ज़्यादा थिन हो जाता है। यहाँ पर जो ऑक्सीजन होती है जब ये अल्ट्रावायलेट रेज से टकराती है तो ऑक्सीजन में जो O2 होता है ये O and O में टूट जाता है और जो बाकी कोई दूसरा O2 है ये उसके साथ कनेक्ट होकर O3 बना लेता है। इस तरीके से यहाँ पर ओजोन की एक लेयर तैयार हो जाती है। जो ओजोन की लेयर होती है वो अल्ट्रावायलेट रेज को सोखने में भी सक्षम होती है। इसकी वजह से जो एनर्जी रिलीज होती है वो इस पूरे रीजन को काफ़ी ज़्यादा गर्म भी कर देती है। And that is the reason कि इन जनरल क्या होता है, जब हम ऊपर जाते हैं हाइट में तो जो टेम्परेचर है वो गिरता रहता है, लेकिन जब हम ओजोन लेयर वाले इस क्षेत्र में पहुंचते हैं तो यहाँ पर टेम्परेचर एक बार फिर से बढ़ना शुरू हो जाता है और इसे टेम्परेचर इन्वर्जन कहा जाता है, क्योंकि इन जनरल हाइट पर जाने पर टेम्परेचर गिरता है लेकिन यहाँ पर बढ़ने लगता है, यानी कि एक उल्टी प्रक्रिया शुरू हो जाती है। ये बात तो समझ में आ गई। यहाँ पर देखिए कैसे जो ओजोन की लेयर है वो तैयार होती है, उस पर हमने चर्चा कर ली। जो ओजोन लेयर है वो हमारी एटमॉस्फेरिक ओजोन का लगभग 90% ओजोन अपने आप में समेट के रखती है। ये ओजोन लेयर हमें 10 से 40 किलोमीटर की ऊंचाई पे मिलती है और पीक पर आपको ये लेयर 25 किलोमीटर में मिलती है। इन जनरल ये कोई लेयर नहीं होती, मतलब एक बहुत परत होती है मोटी सी, जहाँ पर खूब सारे जो ओ थ्री के कंपाउंड्स हैं वो अवेलेबल होते हैं। जो ओजोन लेयर होती है ये अर्थ पे लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है, बिकॉज जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, इसमें स्पेसिफिकली यूवीबी रेडिएशन है जो काफ़ी खतरनाक होता है, जिसकी वेवलेंथ 280 से 350 नैनोमीटर्स के बीच होती है, उसे यही ओजोन लेयर रोकती है। यहाँ पर ये स्ट्रेटोस्फेरिक टेम्परेचर इन्वर्जन के लिए भी जिम्मेदार है, जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ओजोन होल पिछले कई सारे दशकों से जो सदर्न हेमिस्फीयर है वहाँ पर स्प्रिंग केमिकल रिएक्शन की वजह से, जहाँ पर क्लोरीन और ब्रोमीन की अधिकता की वजह से ओजोन की जो परत है उसमें डिप्लीशन देखा जाता रहा, जिसको रिवाइव करने के लिए कई सारे प्रयास किए गए। डॉब्सन यूनिट है जो कि टोटल ओजोन को मेजर करती है। जो केमिकल्स ओजोन के डिप्लीशन के लिए जिम्मेदार रहे, दो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिन्हें शॉर्ट में सीएफसी कहा जाता है, हैलोन्स और कार्बन टेट्राक्लोराइड। ये कई सारी चीज़ों से रिलीज होते हैं, जैसे कि रेफ्रिजरेशन से, एयर कंडीशनिंग से, फोम पैकेजिंग से, या फिर जब हम एरोसॉल के स्प्रे कैंस बनाते हैं तब। और इससे जो ओजोन डिप्लीट होती है उसे ही ओजोन होल कहा जाता है। इस पर एक प्रश्न आया था, पूछा गया था कि ये जो ओजोन डिप्लीशन का मामला है इसे कंट्रोल करने को लेकर, फेज आउट करने को लेकर कौन सा जो इनिशिएटिव है वो एसोसिएटेड है। सही जवाब बी था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये प्रश्न 2015 में पूछा गया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल EIA रूल्स में अमेंडमेंट को लेकर है। Ministry of environment forest and climate change ने अभी हाल ही में एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट रूल्स में अमेंडमेंट किया है और कई तरीके के एग्जेम्पशंस दिए हैं एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेने को लेकर। जब भी आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट रन कर रहे हो जहां पर पर्यावरण प्रभावित होता हो तो फिर आपको एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेना पड़ता है। लेकिन कुछ एग्जेम्पशंस अभी हाल फिलहाल में ग्रांट किए गए हैं। पहला, अगर कोई हाईवे प्रोजेक्ट ऐसा है जो स्ट्रेटेजिक है या डिफेंस की इंपॉर्टेंस का है, अगर वो हमारे बॉर्डर्स के 100 किलोमीटर के भीतर है, इन दैट केस कोई ऐसी लोकेशन जो स्ट्रेटेजिक हो तो उनके कंस्ट्रक्शन के लिए एनवायरमेंटल क्लियरेंस की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दूसरा, कोई ऐसा हाईवे, यहाँ पर देखिए दूसरे के पहले हम यहाँ पर आते हैं कि जो एक चार धाम प्रोजेक्ट था जो काफ़ी कंट्रोवर्शियल बना हुआ था, सुप्रीम कोर्ट के सामने ये प्ली गई थी और एक हाई पावर्ड कमेटी इसे देख भी रही है, उसे भी इस प्रकार का जो एग्जेम्पशन है उसके एम्बिट में ला दिया गया है। अब उसमें भी दिक्कत होगी नहीं। दूसरा ये है कि अगर कोई biomass based thermal power plant है तो उसे भी एग्जाम कर दिया गया है। कुछ कंडीशंस हैं, 15 मेगावाट अप टू उसमें जो पावर है वो जनरेट किया जा रहा है हो, जिसमें बायोमास या non hazardous municipal solid waste का इस्तेमाल करें, और जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट कोल या लिग्नाइट का हम इस्तेमाल करें वो 15% तक ही होना चाहिए मैक्सिमम, मतलब कुल मिला के वो फ्यूल इको फ्रेंडली होना चाहिए, तो एग्जेम्पशन मिलेगा। कोई ऐसा पोर्ट है जो फिश हैंडलिंग करता है, हार्बर है, छोटे फिशरमैन वहाँ पर अपना काम करते हैं, ज़्यादा पोल्यूशन ये जो भी हार्बर है, पोर्ट है, फैलाता नहीं है, तो उन्हें भी एनवायरमेंटल क्लियरेंस नहीं चाहिए होगा। इसके अलावा टोल प्लाजा बनाने के लिए अगर सड़क की ज़मीन को एक्सटेंड करना है तो एनवायरमेंटल क्लियरेंस नहीं चाहिए होगा। आपने देखा होगा कि जब भी आप सड़क पे जाएं तो जो टोल प्लाजा की लोकेशन होती है वो जनरली चौड़ी हो जाती है, कुछ ऐसे, ठीक है, और उसके बाद वो आगे चल के फिर से अपने शेप में आ जाती है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एरिया चाहिए होता है। रीज़न ये होता है क्योंकि कई सारी गाड़ियाँ आके रुकेंगी, अगर आप ज़्यादा एरिया नहीं लेंगे तो फिर बहुत ज़्यादा कंजेशन हो जाएगा और जाम लग जाएगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा ज़मीन चाहिए, तो इस ज़मीन के लिए आपको इन्वायरमेंटल क्लियरेंस नहीं लेना होगा क्योंकि ये तो बहुत ज़रूरी पार्ट हो गया ना। इसके अलावा अगर टर्मिनल बिल्डिंग को एक्सपेंड करना है ताकि ज़्यादा पोर्ट्स, मतलब जो एयरपोर्ट्स हैं उनमें ज़्यादा जगह हो जाए और ज़्यादा तेज़ी से जो भी लोगों की आवाजाही है वो इंश्योर हो सके, तो उसके लिए भी क्लियरेंस नहीं रिक्वायर्ड होगा। तो ये चेंजेस हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्नो लेपर्ड के बारे में है। हाल की एक स्टडी में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के स्नो लेपर्ड के बारे में जानकारी दी गई। इसी रेफरेंस में ये न्यूज़ में आया। ये ऊंचाई पर रहने वाले जो सेंट्रल और सदर्न एशिया में पाए जाने वाली एक वाइल्ड कैट की प्रजाति है। बहुत ही एक्सट्रीमली कोल्ड क्लाइमेट में ये रहते हैं। इंडिकेटर स्पीसीज होती हैं बिकॉज ये फूड वेब में प्रीडेटर्स में टॉप पर आते हैं, मतलब ये सबसे बड़े शिकारी होते हैं पूरे माउंटेन इकोसिस्टम में। अगर ये हैं मतलब माउंटेन इकोसिस्टम बढ़िया है, अगर इनकी संख्या कम हो रही है मतलब माउंटेन इकोसिस्टम जो है वो कमज़ोर पड़ रहा है, डिप्राइव हो रहा है। इल्यूजिव स्पीसीज होती हैं ये, दिखती नहीं है आसानी से। एक तो इनका कलर ऐसा होता है कि माउंटेन्स में आसानी से छुप जाते हैं, और दूसरा ये सामने आना पसंद भी नहीं करते। And that is the reason कि इन्हें घोस्ट ऑफ द माउंटेन्स के नाम से भी पुकारा जाता है, जिन्हें आप आसानी से देख नहीं सकते। हिमाचल प्रदेश का ये स्टेट एनिमल है। कई सारे अन्य देशों में भी पाया जाता है, जैसे कि Afghanistan, Bhutan, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Mongolia, Nepal, Pakistan, Russia, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। भारत में कई सारे रीजन्स में आपको मिलेगा, जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। It's kind of highest level of protection जो स्नो लेपर्ड को दी गई है। हाँ, हमारा next article migratory monarch butterfly के बारे में है। आईयूसीएन ने इसका स्टेटस अभी इंडेंजर्ड कर दिया है। रेड लिस्ट में उन्होंने इसे इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया है। माइग्रेटरी मोनार्क बटरफ्लाई एक प्रजाति है बटरफ्लाई की। ये मोनार्क बटरफ्लाई की एक सब स्पीसीज है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉलिनेटर्स होते हैं जिनकी मदद से जो बीज हैं, जो फ्लावर्स हैं वो निकलते हैं। ये इसके अलावा भी कई तरीके की इकोसिस्टम सर्विसेज देते हैं, जैसे कि ग्लोबल फूड वेब को तैयार करते हैं, इंसेक्ट वगैरह को खा लेते हैं, तो फूड चेन में भी इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। बटरफ्लाई एक बहुत ही यूनिक लाइफस्टाइल ऑप्ट करती है, जैसे कि अमेरिकन कॉन्टिनेंट में मेजरली पाए जाते हैं, तो पूरे साल में ये कॉन्टिनेंट का दो चक्कर लगा देते हैं, लेकिन एक विशेष प्रकार के पौधे पर ये ब्रीड करते हैं, जैसे कि मिल्क वीड का एक पौधा होता है, वहीं पर ये ब्रीड करते हैं। इसे इंडेंजर्ड क्लासीफाई करने का कारण ये है कि पिछले डिकेड में इनकी संख्या 23 से 72% तक कम हो चुकी है। इसका कारण इनके हैबिटेट का खत्म होना और क्लाइमेट चेंज बताया जा रहा है। आईयूसीएन के बारे में बात, बात करते हैं। इसे 5 अक्टूबर 1948 को फाउंड किया गया।
फंडामेंटल काम ये है कि एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है तो बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए लगातार प्रयास करता है। 1000 से ज़्यादा गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस इसका हिस्सा हैं जो 140 देशों से संबंध रखते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट जो थ्रेटेंड स्पीसीज की है उसमें कॉम्प्रिहेंसिवली असेस किया जाता है कि कौन सी ऐसी प्रजाति है जो एक्सटिंक्ट हो सकती है या होने वाली है। यह हेडक्वार्टर्ड है स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। 2022 में ये प्रश्न आया है, देखिए 2012 का प्रश्न है, 2022 का नहीं। यहाँ पे चार जीवों के नाम दिए गए हैं, पूछा गया है इनमें से कौन सा इंडेंजर्ड स्पीसीज है। Great Indian bustard, musk deer, red panda और एशियाटिक वाइल्ड एस। ये जो ऑप्शन ए है that was the correct answer in 2012। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पांच नई रामसार साइट्स ऐड की गई हैं उनके बारे में है। इसके साथ ही भारत में जो रामसार साइट्स की संख्या 49 थी वो बढ़ के 54 हो गई। पांचों का नाम देख लेते हैं, डिटेल्स देख लेते हैं। पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट। सबसे पहले मार्श क्या होता है? मार्श एक ऐसा वेटलैंड होता है जिसमें बहुत सारी ग्रासेस होती हैं, ठीक है। तो अगर स्वैम्प है तो स्वैम्प का मतलब होता है कि वहां पे पेड़ मिलेंगे आपको वेटलैंड में, और अगर मार्श है तो फिर घास मिलेगी। तो इस प्रकार के वेटलैंड होते हैं, ठीक है। तो जो पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट है ये एक फ्रेश वाटर मार्श है, एक प्रकार का वेटलैंड है जहाँ पे खूब सारी घास मिलेगी। तमिलनाडु के चेन्नई में है। देखा जाए तो सिटी में ये एकमात्र सर्वाइविंग वेटलैंड इकोसिस्टम है। इनफैक्ट जो नेचुरल वेटलैंड साउथ इंडिया में है उनमें से कुछ ही बचे हुए हैं और उनमें से एक है पल्लीकरनई, तो इसे रामसार साइट डिक्लेयर कर दिया गया। दूसरा है करिकिल्ली बर्ड सेंचुरी, ये कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट में है तमिलनाडु के, चेन्नई से 75 किलोमीटर दूर है। ध्यान दीजिए दोनों अभी तक जो हमें मिले वो तमिलनाडु में। तीसरा पीचावरम मैंग्रोव, ये चिदम्बरम के नज़दीक में एक गांव में लोकेटेड है जो कुडलौर डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु का, वहां पर one of the largest mangrove ecosystem माना जाता है इंडिया में। लिटोरल और स्वैम्प फॉरेस्ट हैबिटेट है। स्वैम्प मतलब पेड़ वगैरह मिलेंगे यहाँ पे, इस प्रकार का ये वेटलैंड है। वेल्लार और कोलिडैम रिवर जो है उनकी एस्चुरीज पर ही लोकेटेड है। पेड़ मिलते हैं जिनकी जड़ें पानी में बहुत नीचे तक गई होती हैं। तो तीन अभी रामसार साइट जो मैंने आपको बताई हैं तीनों अभी तक तमिलनाडु में हैं। चौथी है पाला वेटलैंड, ये मिजोरम में है, ये अलग हो गया। ये भी मार्शी एरिया है, यहाँ पर हमें sambar deer, wild boars, barking deers ये सब मिल जाते हैं। होलुक गिबन्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि इंडेंजर्ड है, और इस वेटलैंड की पूजा की जाती है वहाँ के लोकल लोगों के द्वारा जिन्हें मारा कहा जाता है। जो पांचवा है that is Sakya Sagar lake, ये इंटीग्रेटेड पार्ट है, बहुत ही ब्यूटीफुल इकोलॉजी है। मध्य प्रदेश में ये लोकेट है, लोकेटेड है माधव नेशनल पार्क शिवपुरी में। इसे 1918 में जो मैनियर रिवर है वहीं पर क्रिएट किया गया था। तो देखिए पांच में से तीन तमिलनाडु में है, एक जो है वो मणिपुर में है, अब मिजोरम में है, मणिपुर में नहीं, पाला वेटलैंड मिजोरम में है, और इसके अलावा एक जो है वो मध्य प्रदेश में है।
रामसर साइट्स क्या होती हैं? रामसर साइट्स एक प्रकार के ऐसे वेटलैंड्स होते हैं जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के होते हैं, जो दुनिया के लिए भी ज़रूरी हैं। इन्हें रामसर कन्वेंशन के तहत डेजिग्नेट किया जाता है, जो इसे कन्वेंशन ऑन वेटलैंड भी कहा जाता है। ये कन्वेंशन यूनेस्को ने करवाया था 1971 में। रामसार एक लोकेशन है ईरान में, वहीं पर ये हुआ था and that is the reason कि इन वेटलैंड्स को रामसार साइट कह दिया जाता है। भारत में जो रामसार साइट्स हैं वो 11,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैले हुए हैं और ये 18 राज्यों में जितने भी वेटलैंड हैं वो जितना एरिया कवर करते हैं उसका 10% रामसार साइट्स ही कवर करती हैं। देखिए, साउथ एशियन कंट्रीज में किसी भी देश के पास इतनी रामसार साइट्स नहीं है जितनी इंडिया के पास है। इंडिया के पास अब कितनी है? 54। आपको याद रहेगा ना। बेनिफिट्स क्या होते हैं रामसार साइट डेजिग्नेट होने के? रामसार साइट बन गई, इसका मतलब ये नहीं कि इंटरनेशनल फंडिंग होने लगेगी, खूब सारा पैसा आएगा उसे डेवलप करने के लिए, नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन स्टेट्स और सेंटर्स, सेंटर जो है एक केंद्र, वो समझ जाता है कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, हमें इसे कंजर्व करना है, इंक्रोचमेंट से बचाना है। फर्दर अगर कोई साइट रामसार साइट है तो लोगों को जानकारी मिल जाती है, लोग वहाँ घूमने भी जाते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे भी उसकी विजिबिलिटी बढ़ जाती है। हमारा next article forest rights act 2006 के बारे में है। उड़ीसा पहला राज्य बनने वाला है जो इस पूरे एक्ट को बहुत ही इफेक्टिवली, पूरी तरीके से इसके सारे प्रोविजंस को इंप्लीमेंट कर देगा। फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 ये रिकॉग्नाइज करता है जंगलों में रहने वाले लोगों की और कम्युनिटीज के कुछ अधिकारों को, जो बहुत परंपरागत तरीके से बहुत लंबे समय से वहां रह रहे हैं। जंगलों के ऊपर वो डिपेंडेंट है अपनी लाइवलीहुड के लिए, हैबिटेशन के लिए और सोशियो कल्चरल नीड्स के लिए। दो तरीके के अधिकार उनको मिलते हैं, इंडिविजुअल राइट और कम्युनिटी राइट। इंडिविजुअल राइट में उनके पास अधिकार है कि वो वहां कुछ उगाना चाहते हैं, सेल्फ कल्टीवेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये नहीं कि ट्रैक्टर मंगा के पूरा जंगल ही एकदम फसल लगा दी वहां पे, ये नहीं चलता। सेल्फ कल्टीवेशन, आप खुद से खेती करना चाहते हो कर लो, और वहां पे आप रहना चाहते हो तो रहो, कोई दिक्कत नहीं। ये नहीं कि आप वहां पे एक कॉलोनी बसाने लग जाओ। कम्युनिटी राइट में ये होता है कि वहां के जो भी रिसोर्सेज हैं उनको आप यूज कर सकते हो as a community, grazing, fishing, water bodies की एक्सेस। जो पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं उन्हें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स दिए जाते हैं। आपके पास कोई ट्रेडिशनल नॉलेज है तो वो कोई मेडिसिन आप बनाते हो तो वो आपका राइट होगा, ठीक है। फर्दर फॉरेस्ट लैंड का अलोकेशन अगर डेवलपमेंटल पर्पज से किया जाने वाला है तो वो हो या ना हो, इसके लिए भी जो फॉरेस्ट ड्वेलिंग इंडिविजुअल्स होंगे उनके अधिकार होंगे, कम्युनिटी के अधिकार होंगे। अगर उन्हें उनकी जमीन से एविक्ट किया जा रहा है किसी भी वजह से, लैंड एक्विजिशन या रिहेबिलिटेशन सेटलमेंट एक्ट जो 2013 का है वो उनको अधिकार देता है कि जब तक आप उन्हें कॉम्पनसेट नहीं करेंगे आप उन्हें उनकी जमीन से हटा नहीं सकते। काफी स्ट्रांग कानून है ये। ग्राम सभा जो कि उन लोगों का एक समूह होता है जो वोट करते हैं ग्राम पंचायत को बनाने में, उनके पास अधिकार होगा कि जो बायोडाइवर्सिटी वहां की है वो उसे प्रिजर्व करेंगे, कंजर्व करेंगे और कोई डिस्ट्रक्टिव प्रैक्टिस ऑप्ट ना की जाए इसे इंश्योर करेंगे ताकि उनका कल्चर और नेशनल हेरिटेज बची रहे। ग्राम सभा एक हाईली इंपावर्ड बॉडी होती है अंडर द एक्ट, जो ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए डिसीजंस लेती है कि लोकल पॉलिसीज एंड स्कीम्स जो उनको प्रभावित करने वाली हैं वो कैसे उनके ऊपर लागू होंगी। तो काफी पावरफुल एक्ट है ये, उड़ीसा इसे फुली इंप्लीमेंट करने वाला है। उनके इस कानून को लाते वक्त जो ये जिम्मेदारी देता है सरकार को कि जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं उनके प्रावधानों को इंप्लीमेंट करने के लिए भारत में कानून बनाए जाए। तो उसी बात को आधार बना के ये कानून एग्जिस्टेंस में आया। फंडामेंटल पर्पस ये था कि जो भी एनवायरमेंटल सेफ्टी के प्रावधान हैं उनको स्टडी करें, प्लान करें, क्या रिक्वायरमेंट है उसको समझें, स्पीडली और एडिक्वेट रिस्पॉन्स किया जाए अगर कोई एनवायरमेंटल थ्रेट हमारे सामने है तो। इसमें पीनल प्रोविजंस भी किए गए हैं। जो भी प्रावधान किए गए हैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट में, अगर उन्हें फॉलो नहीं किया जाता, नॉन कंप्लायंस दिखाया जाता है या उसमें सही तरीके से उसका फॉलो नहीं किया जाता, तो वायलेटर्स को पनिश किया जाएगा। ये पनिशमेंट पाँच साल तक की जेल हो सकती है या एक लाख रुपए तक का जुर्माना, या फिर दोनों। अगर कोई ये वायलेशन बार बार करता है तो fine five thousand rupees per day के बेसिस पे हो सकता है। और अगर ये वायलेशन एक साल से लंबे समय तक बना रहा तो फिर सजा सात साल तक की हो सकती है। तो कुल मिला के जो भी प्रावधान इसमें है वो कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा टफ है। तो क्या चेंजेस प्रपोज किए गए हैं? गवर्नमेंट ने प्रपोज किया है कि जो मॉनेटरी पेनल्टी है उसे थोड़ा कम सीवियर बनाया जाएगा। हालांकि ईपीए में अगर कोई ऐसा वायलेशन होता है जिससे किसी व्यक्ति को इंजरी हो जाए या उसका, उसकी जान चली जाए, तब तो मामला आईपीसी के अंडर में डील होगा, मतलब जो आईपीसी में प्रावधान है सजा के वो दिए जाएंगे। बाकी इस कानून के तहत जो सजा के प्रावधान है सात साल तक की जेल या पाँच हज़ार रुपये पर डे का जो, अ, अ, कंपनसेशन का मामला है या, अ, पेनल्टी का मामला है उसको थोड़ा रिड्यूस कर दिया जाएगा। फर्दर इसमें एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन फंड को स्टैब्लिश करने की बात भी कही गई है, जो भी फंड्स आएंगे उनको इसी में रख दिया जाएगा। जो हमारा next
So the next article is about leaders in climate change management. देखिए अभी रिसेंट में क्या हुआ है, National Institute of Urban Affairs and World Resource Institute ने मिलके LCCM that is leaders in climate change management को चालू किया है। इस प्रोग्राम के अंदर क्या किया जाएगा, इस प्रोग्राम के अंदर लगभग 5000 अर्बन प्रोफेशनल्स को क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए एडेप्टेशन एंड मिटिगेशन सोल्यूशन सिखाए जाएंगे कि कैसे आप इनको अडेप्ट कर सकते हैं। Now what is this adaptation and mitigation? देखिए जब क्लाइमेट चेंज होता है ना, उससे निपटने के दो रास्ते हैं। या तो आप उस चीज़ को अडेप्ट कर लो, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे गर्मी बढ़ती जा रही है तो आप थोड़ी बहुत गर्मी सहना सीख जाओ, that could be one solution, that is called as adaptation, ठीक है। अब दूसरा होता है मिटिगेशन, मतलब उस प्रॉब्लम को कैंसिल आउट करने की कोशिश करना। फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही थी, ठीक है, तो हमने क्या किया, उसको कैंसिल आउट करने के लिए जितनी भी सी एफ सी गैसेस थी उनको बंद कर दिया, तो वो प्रॉब्लम खत्म हो गई। सो, इस प्रकार से हम इन 5000 वर्किंग प्रोफेशनल को एडेप्टेशन एंड मिटिगेशन सोल्यूशन सिखाएंगे। यही इस पूरे प्रोग्राम का मकसद है। तो बस आपको इसका विजन जानना है प्रोग्राम का, मतलब ऑब्जेक्टिव, और दूसरा किसने चालू किया है। That's it, chapter close. Now the next article is about UN ocean conference. देखिए अभी रिसेंट में 5 दिनों के लिए कंडक्ट हुई थी ये यूएन ओशन कॉन्फ्रेंस, और इसको को होस्ट किया था किसने, केनिया ने एंड पोर्चुगल ने। आप याद रखिएगा यहाँ पर लगभग 130 कंट्रीज के जो बड़े-बड़े नेता थे उन्होंने यहाँ पर दस्तक दी। और इस प्रोग्राम में मेनली क्या हुआ या इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, देखिए यहाँ पर मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि एक ऐसा इंटरनेशनल अग्रीमेंट बनाया जाए। मेनली यहाँ पर डिस्कशन हुआ एक ऐसे इंटरनेशनल अग्रीमेंट के ऊपर जिससे कि हम वर्ल्ड के जो भी ओशन के रिसोर्सेज हैं, सी रिसोर्सेज हैं, मरीन रिसोर्सेज हैं, उनको प्रोटेक्ट कर सके, बिकॉज क्लाइमेट चेंज हो रहा है, प्रॉब्लम वहाँ भी हो रही है। तो बस यही एक मेन मकसद था इस पूरे यूएन ओशन कॉन्फ्रेंस का। So the next article is about CDRI। ठीक है, अब देखिए रिसेंट में कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि सीडीआरआई को इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दे दिया जाएगा। ठीक है, अब जब आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को इंडिया में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दे रहे हैं तो उसे यूनाइटेड नेशंस एक्ट 1947 के अंदर रखा जाता है। इससे क्या होता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन के सारे मेंबर्स को, ठीक है, जो भी कमिटीज़ हैं और भी जो सब ऑर्गेनाइजेशन है उन सभी को कुछ इम्यूनिटीज़ एंड प्रिविलेजेस प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे कि यूएन में प्रोवाइड की जाती है। जैसे यूएन के जो मेंबर्स हैं उनको हम डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी दे के रखे हैं कि भैया आप आराम से आइए जाइए, कोई इशू नहीं है, घूमिए इंडिया में। ठीक है, सो वही अब जो पावर एंड फैसिलिटीज़ है वो सब हम सीडीआरआई को देंगे, बिकॉज हमने उसको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दे दिया है और यूएन एक्ट 1947 के अंदर रख दिया है। ठीक है, वैसे एक्चुअली में पता है ऐसा किया क्यों गया, ये जो एक्ट था यूएन एक्ट 1947, ये 1947 में ही लाया गया था। ठीक है, ऐसा क्यों किया गया था? बिकॉज जो यूएन का, यूएन चार्टर का आर्टिकल 400, 104 एंड 105 है वो यही बोलता है जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं उनको एक ऐसा एक्ट पास करना पड़ेगा जो कि यूएन को डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी प्रोवाइड करे, मतलब प्रिविलेजेस एंड जो इम्यूनिटीज होती है वो प्रोवाइड किया जाए। तो उस टाइम पे इंडिया ने किया था, उस टाइम पे मात्र एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा हमने यूएन को दिया था, अब सीडीआरआई को भी दे दिया है। ठीक है, समझ में आया? So this is the main case which is going on. ठीक है, अब वैसे ऐसा किया क्यों गया, क्या फ़ायदा होगा इसका? देखो पहली बात तो उनको इम्यूनिटीज एंड प्रिविलेजेस प्रोवाइड होंगी तो वो बहुत ईजिली इंडिया में एक्सेसिबल होंगे, वो तो एक फैक्ट है। उसके अलावा भी जैसे मान लीजिए बाहर की जो मेंबर कंट्रीज़ के कुछ एक्सपर्ट्स हैं उनको इन्वाइट करना है, ठीक है, उसमें हेल्प होगी। मान लीजिए हमें बाहर फंड्स प्रोवाइड करना है, अब हम अपने ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर जाएंगे तो it will create a lot of problem. But अब अगर हम थ्रू दिस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के प्रोविजन के जाएंगे तो it will be very easy. मान लीजिए कोई टेक्निकल एक्सपर्टीज बुलानी है, बाहर देनी है, तो it will be very easy through this act. ठीक है, अब what about CDRI? देखो सीडीआरआई का हेडक्वार्टर याद रखना, it is in New Delhi, that is secretariat is in New Delhi. ठीक है, और इसको हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया था 2019 में यूएन क्लाइमेट एक्शन समिट में। याद रखना दिस फैक्ट इज इंपॉर्टेंट. कहाँ पर लॉन्च हुआ था? UN climate action summit New York में जो हुई थी 2019 में, वहाँ पर इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, और इसमें अभी तक 31 कंट्रीज, 6 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और 2 प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन मेंबर बन चुके हैं। और इसका मेन पर्पस क्या है? इसका मेन पर्पस क्या है, जो भी हमारे यहाँ पर मेंबर कंट्रीज जुड़ रही है उनको एक अच्छा डिजास्टर रेजिलिएंट स्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाना उनकी कंट्री में, उनके लिए प्लानिंग करना, फंड्स देना, ये सब काम है सी डी आर आई का, ठीक है। अब देखो आते हैं हम अपने नेक्स्ट आर्टिकल में, दिस इज अबाउट नुनचुगा। देखिए ये नुनचुगा का मतलब होता है बिग बेबी एनिमल, ठीक है। और अभी क्या हुआ है रिसेंट में, जो कनाडा की यूकॉन टेरिटरी है वहाँ पर जो बेबी मैम-, मैमथ है उसके रिमेन्स मिले हैं, ठीक है। और ऐसा कहा जा रहा है कि जो बेबी मैमथ है ये फीमेल थी, ठीक है, और आज से लगभग तीस हज़ार साल पहले आइस एज में एग्जिस्ट करती थी, ठीक है, आइस एज में मर के वहाँ ख़त्म हो गई थी। वैसे इससे पहले भी एक जो मैमथ है उसके रिमेन्स मिले हैं, जो काफ था ना, मैमथ काफ होता है, उसके रिमेन्स मिले हैं, और उसको हमने नाम दिया था एफी, और ये अलास्का में मिला था 1948 में। उसके बाद अब मिला है मैमथ का लाइक कंप्लीट काफ, हम मैमथ की बात नहीं कर रहे, जो काफ होते हैं ना, बच्चे होते हैं मैमथ के, उनकी बात कर रहे हैं। पहले 1948 में अलास्का में मिला था जिसका नाम एफी रखा गया था, और अभी जो मिला है इसको हमने नाम दिया है क्या, न्यूनचोगा, ठीक है। इसका मतलब होता है बिग बेबी एनिमल, और ये जो है तीस हज़ार साल पहले एग्जिस्ट किया होगा, तीस तीस हज़ार साल पहले उसकी डेथ हुई थी, कहाँ पर, आइस एज में। Okay, so this about Nunchoga.
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.